हरे कृष्णा दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही शानदार और पॉजिटिव न्यूज़ के साथ। जी हाँ दोस्तों, सीजी टेट में अगर आप फेल हो गए हैं तो इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। हम आगे आपको बताएंगे किस तरह से आप शिक्षक भर्ती के लिए अभी भी आप एलिजिबल हैं। साथ में कल सीजी टेट का रिजल्ट आया, उस पर हम बातचीत करने वाले हैं। दूसरी और बहुत ही महत्वपूर्ण बात, 419 पदों पर जो है भर्ती विज्ञापन निकला है सहायक सामग्री का, और साथ में आप देख रहे हैं कि 24 पदों पर सहायक उपनिरीक्षक के पदों पर भी भर्ती विज्ञापन जारी किया गया है। ये दोनों भर्ती विज्ञापन इंडिया लेवल के हैं, तो हम इस पर विस्तारपूर्वक बात करेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण, साथ में कल मुख्यमंत्री जी के द्वारा एक बहुत आरक्षण से संबंधित बहुत बड़ा निर्णय लिया गया है। क्या है पूरी बात करेंगे, पूरी इन बातों पर विचार करेंगे। तो जल्दी से चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जाएं सब्सक्राइब करें। तो देखिए, सबसे पहले कल सीजी टेट का रिजल्ट आया तो सभी जो पास हुए अभ्यर्थी हैं उन सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई आप सभी को। और जो फेल हो चुके हैं उनके लिए एक बहुत ही गंभीर है मामला, क्योंकि भाई देखिए आने वाले समय में शिक्षक भर्ती आएगी, पहली बात। दूसरी बात, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर ये शिक्षक भर्ती इतने जल्दी तो आएगी नहीं, क्योंकि आरक्षण का मुद्दा है, तो शिक्षक भर्ती कैसे आ जाएगी इतने जल्दी। ऐसा देखिएगा, ये शिक्षक भर्ती तो बात की चीज़ें हैं। इसके पहले आपको मैंने बताया कि एक सप्ताह के भीतर जो काउंसलिंग वाली सीटें हैं इंजीनियरिंग की 16,000 सीटें टोटल टोटल लैप्स हो जाएगी अगर आरक्षण का चीज़ क्लियर नहीं हो पाया। तो जो चीज़ें तकनीकी शिक्षा में लागू होगी वही भर्ती में लागू होगी। ऐसा तो नहीं कि तकनीकी शिक्षा में कुछ अलग रोस्टर प्रणाली लागू होगा और भर्तियों में अलग रोस्टर प्रणाली होगा। कुछ ही किसी भी प्रकार का अगर रोस्टर प्रणाली आ जाता है शासन की तरफ से, तो चाहे वो भर्ती प्रक्रिया हो या आपकी जो प्रवेश परीक्षाएं की भर्ती हो, दोनों सेम टू सेम होगी, इसमें कोई निसंदेह है। दूसरी और बहुत ही महत्वपूर्ण, जैसा कि आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, ये चीज़ें हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा लगभग 10 लाख नौकरियां लाएगी, जैसा कि मैंने आपको कल बताया था। क्योंकि आप सभी जानते हैं चुनाव है 2024 में, तो उसकी तैयारी अभी से करना पड़ेगा। सेम यही चीज़ हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में होगी। क्यों होंगी? कारण है बहुत सारे। अगले साल छत्तीसगढ़ में चुनाव है, उसके पहले एक ट्रायल चुनाव या इसको उपचुनाव भी बोल सकते हैं। जी हाँ, भानु प्रतापपुर में, जैसा कि आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, भानु प्रतापपुर में उपचुनाव की तैयारी शुरू। पांचवा उपचुनाव है, चार उपचुनाव हुए, चारों में कांग्रेस जीती है। अब एक पांचवा उपचुनाव है। ये पांचवा उपचुनाव याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण बोलना चाहिए, एक ट्रायल चुनाव है। अब इस चुनाव से अंदाज़ा लग सकता है कि जो जनता है वो किसके तरफ है, कौन सी पार्टी के तरफ है। इस वजह से ये चुनाव बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। आपको बताना चाहूँगा कि छः महीने के मैक्सिमम तक इस सीट को भरना है और इसका छः महीना हो रहा है छः अप्रैल के आसपास या अप्रैल महीने में हो रहा है। बताया जा रहा है कि 6 अप्रैल से पहले पहले तक यहाँ पे चुनाव हो जाएगा। अब आप देखिएगा कि अप्रैल महीने में, अप्रैल महीने तक चुनाव है तो इसके पहले सरकार बहुत सारी घोषणाएँ करेगी। जिस प्रकार से यहाँ पे मैंने आपको बताया जैसे 10 लाख, तो उसी प्रकार से यहाँ पे भी छत्तीसगढ़ में भी लाखों की वैकेंसियाँ आएंगी। इस प्रकार से आपको आने वाले समय में कुछ पोस्टर की तरह, पोस्टर जिस प्रकार से यहाँ पोस्टर लगे उसी प्रकार से कुछ पोस्टरों में ये चीज़ें आपको देखने को मिल सकती है। तो आप लोग उस चीज़ के लिए रेडी रहिएगा, क्योंकि देखिए अप्रैल में चुनाव है और चुनाव के पहले भर्तियाँ होंगी, तो जाहिर सी बात है इन पर जो है आप सभी जानते हैं, शिक्षक भर्ती हो या अन्य भर्तियाँ हो, आप लोग निश्चिंत रहिएगा। रोस्टर प्रणाली बहुत ही जल्द सरकार आप सभी के समक्ष रखने वाली है। अब रही बात चुनाव है तो चुनाव के लिए कुछ तो करना पड़ेगा, और उसके लिए देखिएगा यहाँ पे माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा कहा गया है कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति वर्ग के आरक्षण हितों के लिए हम प्रतिबद्ध है। छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय द्वारा अंठावन प्रतिशत आरक्षण का निरस्त किए जाने के खिलाफ हमने सर्वोच्च न्यायालय में याचिका दायर की है। इस प्रकार से यहाँ बताया गया है कि याचिका दायर की है। यह लड़ाई पूरी तन्लीनता, तन्मय और ईमानदारी से लड़ी जाएगी। जय जोहार, इस प्रकार से मुख्यमंत्री जी ने कहा है। तो जाहिर सी बात है आने वाले समय में ये चीज़ें तो लंबी प्रक्रिया चलती रहेगी, जो सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट ये वाला मामला चलते रहेगा, लेकिन सरकार बहुत ही जल्द आप सभी के सामने एक रोस्टर प्रणाली, प्रणाली जो भर्ती से संबंधित और प्रवेश परीक्षाओं से संबंधित जो समस्या है वो दूर हो जाएगी, उस चीज़ के लिए निश्चिंत रहिए। रही बात कल जो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने वाली थी उसको जो है 18 नवंबर में इंक्लूड हो गए, इंक्लूड दोनों केस को इंक्लूड होके सुन लिया जाएगा, उस चीज़ के लिए भी आप निश्चिंत रहिए। फिलहाल ये न्यायालयीन प्रक्रिया है तो इसमें तो समय लगेगा, लेकिन हाँ छत्तीसगढ़ सरकार आपके समक्ष जो है बहुत ही जल्द रोस्टर प्रणाली जारी कर दिया जाएगा, इस प्रकार से बताया गया है। तो उस चीज़ के लिए आप निश्चिंत रहिए कि भाई शिक्षक भर्ती क्या होगा, कैसे होगा। लेकिन हाँ, जो लोग सीजी टेट में फेल हुए हैं उनके लिए आप लोगों को एक अंतिम अवसर है, एक है जो है सेंट्रल लेवल पे जो परीक्षा होगी सी टेट 2022, 31 अक्टूबर से इसके लिए आवेदन प्रारंभ होने जा रहा है। ये सोलहवां संस्करण है और इसकी जो परीक्षा है दिसंबर जनवरी में बताई जा रही है। जैसा कि आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, यहाँ पे जो फीस है वो एक हज़ार रुपये है और दोनों पेपर के लिए दो बारह सौ रुपये है। याद रखिएगा सामान्य और ओबीसी वर्ग के लिए है, और अगर एस टी एस सी और पी डब्ल्यू जो विकलांग है उनके लिए अगर हम बात करें तो पाँच सौ रुपये और छः सौ रुपये है। याद रखिएगा 24 नवंबर तक इसका शुल्क का भुगतान यहाँ पे करना है, तो आप लोग इसमें फॉर्म भरिएगा और 20 भाषाओं में परीक्षा आयोजित की जाती है। तो अगर आप इसमें पास हो जाते हैं तो जाहिर सी बात है अगर आप सी सी जी टेट में फेल है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप सी टेट में पास होके शिक्षक भर्ती में जो होने वाली है उसके लिए आप पात्र हो सकते हैं। तो बिल्कुल जिन लोग शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं और जो सी जी टेट में फेल हो चुके हैं या नॉट एलिजिबल बता रहा है, उसमें आप ज़रूर इसमें अप्लाई करिएगा। एक बात दूसरी और बहुत ही महत्वपूर्ण, सी जी टेट का कल रिजल्ट आया तो बहुत सारे अभ्यर्थी ये बोल रहे थे कि सर आ, किसी का जैसे सामान्य वर्ग के लोग हैं तो किसी का 90 नंबर से ज़्यादा है फिर भी वो नॉट एलिजिबल बता रहा है, किसी का जो S T S C O B C है पचहत्तर नंबर से ज़्यादा है फिर भी वो नॉट एलिजिबल बता रहे हैं। अगर आप लोगों के साथ ऐसा कुछ हुआ है तो आप VYAPAM के ऑफिस में जाके आप एक आवेदन लिख के उसको दूर कर सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। एक बात दूसरी और बहुत ही महत्वपूर्ण बात, कल बहुत सारे अभ्यर्थी ये बोल रहे थे कि सर जब क्वेश्चन डिलीट हुए हैं तो क्यों इसमें नंबर कम क्यों नहीं किया जा सकता, तब भी नब्बे नंबर लाना है। जी हाँ, क्वेश्चन डिलीट हो या कुछ हो, आपको नब्बे नंबर लाना ही है। ये है उसका क्राइटेरिया ही यही है कि नब्बे नंबर आपको लाना है, ठीक है। रही बात ये हो गई आपकी सीजी टेट की बात। अब हम बहुत ही महत्वपूर्ण वैकेंसी से संबंधित बात करते हैं, जो कि है उन चार सौ उन्नीस पदों पर सामग्री सहायक के पद है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो है सेना आयुध वाहिनी रक्षा मंत्रालय में ग्रुप सी के पद पर सीधी भर्ती आधार पर योग्य उम्मीदवारों से आवेदन जो है आमंत्रित किए गए हैं। यहाँ पे बताया गया है, देखिएगा कि ये अस्थायी रूप से बदल सकती, मतलब पद जो है वो घट और बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोग आवेदन कर सकते हैं, याद रखिएगा। यहाँ पे आप लोग को बताना चाहूँगा कि ये W W dot A O C R E recruitment dot government dot in पर आवेदन कर सकते हैं। और याद रखिएगा, इसके अलावा सहायक उपनिरीक्षक फार्मासिस्ट के जो सहायक उपनिरीक्षक फार्मासिस्ट किए जो किए हैं उन लोगों के लिए सहायक उपनिरीक्षक का पद निकला हुआ है, जो कि चौबीस पद है। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता वही है कि आपको बारहवीं उत्तीर्ण के साथ साथ आपको जो फार्मेसी में डिप्लोमा मांगा है, साथ में फार्मेसी में जो है काउंसिल में आपका जो है पंजीकरण मांगा गया है, ठीक है। बीस से अट्ठाईस वर्ष इसमें आपकी आयु सीमा है और आप लोग जो है फॉर्म भर सकते हैं। इसमें सौ रुपये आवेदन शुल्क है, याद रखिएगा। तो आप इसको इसमें बिल्कुल फॉर्म भरिएगा। तो यही आप लोगों को बताना था कि दो वैकेंसियाँ निकली है और आरक्षण से संबंधित। और शाम को वीडियो देखना ना भूलें, क्योंकि शाम को एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो आप सभी के समक्ष रखने वाला हूं, तो बिल्कुल उस वीडियो को देखिएगा आज शाम को या तो कल मैं रख दूंगा, जैसे ही समय मिलेगा। फिलहाल आज का पॉजिटिव न्यूज़ यहीं तक। आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहे, मस्त रहे और पॉजिटिव रहे।